तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे restaurant style दही आलू। तो दोस्तों दही आलू बनाना बिल्कुल आसान है दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो को देखकर आप घर पे बड़ी ही आसानी से आप बना सकते हैं। बिल्कुल दोस्तों सिंपल recipe है दोस्तों, इसको बनाना बहुत ही आसान है दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखते रहिएगा। तो चलिए दोस्तों दही आलू बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों दही आलू बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक प्याज, एक टमाटर, दो हरी मिर्ची ली है, जिनको हमने बारीक काट लिया है। तो दोस्तों एक प्लेट दही आलू बनाने के लिए हमने यहाँ पर 100 ग्राम दही लिया है, जो कि बिल्कुल खट्टा नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों इसी दही में हम सूखे मसाले को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर को ऐड करी है, 1 टीस्पून धनिया पाउडर को ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर को ऐड करेंगे। दही को हम फेंट लेंगे ताकि दोस्तों दही को जब हम तड़के में ऐड करेंगे तो दोस्तों दही फटेगा नहीं। तो हमारा मसाले के साथ हम दही को फेंट लेंगे। तो दोस्तों सूखे मसाले के साथ हम दही को फेंट लेंगे इस प्रकार से। तो ये देखिए दोस्तों दही को हमने अच्छे तरीके से फेंट लिया है। इसके बाद दोस्तों 4 छोटे आलू लेंगे जिसको हमने उबाल लिया है। इसके बाद दोस्तों इनके छिलके हमने अलग कर लिए हैं। इसके बाद दोस्तों इनमें हम छेद कर लेंगे इस प्रकार से, ताकि आलू के अंदर आसानी से मसाला चला जाए अंदर। इसके बाद दोस्तों आलू को फ्राई करना है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है जिसके अंदर 2 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल को ऐड कर दिया है। जैसे दोस्तों तेल हाई गर्म हो जाए उसके बाद हमें आलू को ऐड कर देना है। आलू को दोस्तों गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों 1 से 2 मिनट तक हमने अच्छे तरीके से फ्राई कर लिया है, जिससे कि इस प्रकार से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं आलू। और आलू को हम तेल से अलग कर लेंगे। इसके बाद इसी तेल के अंदर हम एक तेज़पत्ता ऐड करेंगे, एक बड़ी इलायची ऐड करेंगे, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा ऐड करेंगे, 4 काली मिर्ची ऐड करेंगे, 2 लौंग ऐड करेंगे और हाफ टी स्पून जीरा को ऐड करेंगे। जीरा जैसे ही भुन जाए उसके बाद बारीक कटे हुए प्याज को ऐड कर देंगे और साथ ही साथ हरी मिर्ची कटी हुई को भी ऐड कर देंगे। इसके बाद दोस्तों प्याज को अच्छे तरीके से ब्राउन करने हैं। तो यहाँ पर दोस्तों प्याज अच्छे तरीके से ब्राउन हो गए हैं। इसके बाद हमें बारीक कटे हुए टमाटर को ऐड कर देना है, साथ ही साथ क्यूब कटे हुए टमाटर को भी ऐड कर देंगे। इसके बाद दोस्तों दही को ऐड कर देंगे। दोस्तों जैसे हम दही को ऐड करेंगे तो फटाफट अपने हाथों को चलाएंगे, नहीं तो दोस्तों दही जो है फट जाएगा। तो दोस्तों जब तक हमारा दही उबले नहीं, जब तक हमें चम्मच को चलाते रहना है। ये देखिए हमारा दही अच्छे तरीके से उबल गया है। फ्राई किए हुए आलू को ऐड कर देंगे।
स्वाद अनुसार नमक को ऐड कर देंगे। 5 मिनट तक हम पका लेंगे अच्छे तरीके से। तो यहाँ पर दोस्तों हमने 5 मिनट तक अच्छे तरीके से पका लिया है। तो ये हमारा दही आलू की recipe तैयार है। ऊपर से हरा धनिया पत्ती को ऐड कर लेंगे। तो दोस्तों दही आलू सर्व के लिए तैयार है। तो इसको आप रोटी, पराठा, नान, राइस किसी के भी साथ खा सकते हैं।